जय श्री कृष्ण, राधे राधे। खांसी की कई वजह होती हैं। खांसी होने पर व्यक्ति को काफ़ी तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। खांसी के लिए दवा की दुकान से दवा मिल जाती है, लेकिन अगर आप तुरंत ही घरेलू उपाय के ज़रिए खांसी का इलाज ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखें। खड़ी हल्दी को आग में गर्म करें जिससे इसकी ऊपरी सतह थोड़ी जल जाए। फिर इसके छोटे छोटे टुकड़े कर लें। जब भी खांसी आए एक टुकड़ा मुंह में रख चूसते रहें। जब तक टुकड़ा मुंह में रहेगा खांसी नहीं आएगी। पतले दूध को जिसमें मलाई ना हो और गाढ़ा दूध ना हो, हल्की आंच में थोड़ी सी मात्रा आमी हल्दी पाउडर की मिलाकर गर्म कर लें। थोड़ा गुनगुना थोड़ा गुनगुना ही रहे तब इसे पी लें, खांसी जल्दी ठीक हो जाएगी। काली मिर्च दोनों तरह की खांसी को कंट्रोल कर सकती है। इसके बेहद खास गुण सूखी खांसी को भी कम करते हैं। दो कप पानी में दस बारह काली मिर्च लेकर तब तक उबालें जब तक कि पानी आधा ना रह जाए। फिर इस पानी को छान कर चार पाँच बार थोड़े थोड़े करके पिएं। काली मिर्च को पीस कर घी में भून कर इसके नियमित इस्तेमाल से भी गले को आराम मिलता है और सूखी खांसी भी ठीक होती है। सूखी खांसी को दूर करने के लिए आपको दिन में तीन चम्मच शहद का सेवन करना चाहिए। शहद में ऐसे एंजाइम होते हैं जो खांसी से राहत दिलाते हैं। एक गिलास गर्म पानी में एक चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारे करने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। अदरक के छोटे छोटे टुकड़े करके इसे गर्म तवे पर सेक लें। इसमें थोड़ा पिसा हुआ काला नमक मिला लें। इन टुकड़ों को एक डिब्बे में रख लें और जब भी खांसी हो एक टुकड़ा मुंह में रखकर चूसते रहें। थोड़ी सी अदरक सिलबट्टे पर या ओखली में पीसकर इसका रस निकाल लें और एक चम्मच में लेकर इसमें थोड़ा सा शहद मिला लें। इसे चम्मच से थोड़ा थोड़ा करके चाटते रहें। खांसी में बहुत आराम देता है। जय श्री कृष्ण, राधे राधे।